नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका sahitrade चैनल के ऊपर। दोस्तों, अगर आप Zerodha एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो और आपको Nifty 50 buy करना है तो किस तरीके से बाय करना है, क्या-क्या चीज़ें होती हैं Nifty 50 buy करने के लिए, आपको सारी चीज़ें इस video में बताने वाला हूँ। तो video के साथ बने रही है और अगर आप चैनल पे नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे, अ, Zerodha का जो एप्लीकेशन है मैंने ओपन कर दिया है, ये मेरा पोर्टफोलियो है। सबसे पहले चलते हैं वॉच लिस्ट में। अब जैसे कि सबको पता है Nifty 50 जो है वो एक इंडेक्स है। अब इंडेक्स को आप डायरेक्टली बाय नहीं कर सकते क्योंकि 50 स्टॉक का मिला के एक इंडेक्स बन रहा है तो उसको आप बाय नहीं कर सकते। तो निफ्टी को बाय करने के तरीके क्या है? तो तीन तरीके हैं निफ्टी को बाय करने के। सबसे पहले Nifty 50 अगर आपको बाय करना है तो आप ETF buy कर सकते हो, Nifty 50 का ETF या निफ्टी 20 बाय कर सकते हो। दूसरा आप फ्यूचर बाय कर सकते हो और तीसरा आप ऑप्शन बाय कर सकते हो। तो सबसे पहले देखेंगे कि ETF क्या होता है, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड या फिर इंडेक्स फंड, आप उसे बाय कर सकते हो। तो एक्सचेंज ट्रेडेड फंड जो होता है वो डीमैट अकाउंट पे ही आपके ट्रेड होता है। तो अगर आप यहाँ पे निफ्टी का एक्सचेंज ट्रेडेड फंड देखना चाहते हो तो आपको निफ्टी बीज बाय करने होंगे। निफ्टी बीज स्टॉक की तरह आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रख सकते हैं। अब जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ 98 स्टॉक है निफ्टी बीज के मेरे अकाउंट में। पोर्टफोलियो में अगर मैं दिखाऊं आपको तो यहाँ पे आप देख सकते हैं निफ्टी बीज जो है वो मैंने 189 के प्राइस के ऊपर खरीदा है और फिलहाल मुझे यहाँ पे 8% का प्रॉफिट हो रहा है। मतलब निफ्टी बीज क्या करता है, निफ्टी के 50 स्टॉक यानी कि निफ्टी जो इंडेक्स है, निफ्टी अभी 18,700 के आसपास इंडेक्स चल रहा है, तो इस इंडेक्स को निफ्टी बीज फॉलो करता है और जैसे Nifty 50 ऊपर बढ़ता है वैसे ही यहाँ पे निफ्टी बीज का परफॉर्मेंस समहाउ उसी तरीके से होता है। 100% नहीं कह सकते, थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम, अ, कम ज़्यादा हो जाता है परफॉर्मेंस, लेकिन जिस तरीके से निफ्टी बुलिश रहेगा उसी तरीके से आपका निफ्टी बीज भी पॉजिटिव रिटर्न देगा। और अगर निफ्टी यहाँ पे बेरिश हो जाएगा यानी कि निफ्टी गिर जाएगा तो यहाँ पे निफ्टी बीज की भी प्राइस गिर जाएगी। तो अगर आपको Nifty 50 लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना है, लॉन्ग टर्म के लिए जैसे आप स्टॉक खरीदते हैं 1 साल, 2 साल, 5 साल, 10 साल के लिए, तो आपको निफ्टी बाईस में बाय, निफ्टी बीज में बाय करना होगा। निफ्टी बीज आप खरीद के लॉन्ग टर्म के लिए रख सकते हैं। तो ये तो हो गया पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन है फ्यूचर्स बाय करने का। अब फ्यूचर क्या होता है? फ्यूचर एक कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसकी एक सर्टन एक्सपायरी होती है, यानी कि आप यहाँ पे देख रहे हैं निफ्टी का जून का फ्यूचर है। अब एक साथ आप 3 फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट को ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट है बायर्स एंड सेलर्स के बीच में, तो इसकी एक एक्सपायरी होती है। जैसे यहाँ पे जून फ्यूचर लिखा है, यानी कि जून महीने की एक्सपायरी कब होगी? जून महीने के लास्ट थर्सडे को। लास्ट थर्सडे को ये कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाएगा और उसके बाद नेक्स्ट मंथ का कॉन्ट्रैक्ट चालू हो जाएगा। वैसे 3 कॉन्ट्रैक्ट जैसे मैंने कहा कि अवेलेबल होते हैं। अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो निफ्टी जुलाई का फ्यूचर भी आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाता है ट्रेड करने के लिए। तो आप यहाँ पे देखोगे तो ये ऑप्शंस आ रहे हैं। तो जुलाई एफ यू टी अगर हम डालेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं जुलाई का फ्यूचर भी ट्रेड हो रहा है और उसके साथ साथ अगस्त का फ्यूचर भी यहाँ पे ट्रेड होता हुआ आपको दिखाई देता है। ये अगस्त का फ्यूचर भी है। तो हम वॉच लिस्ट में देखेंगे तो आप देख सकते हैं जून का फ्यूचर जिसकी प्राइस ये चल रही है, जुलाई का फ्यूचर जिसकी प्राइस ये चल रही है और अगस्त का फ्यूचर जिसकी प्राइस ये चल रही है। फ्यूचर प्राइस आप एक अंदाज़ा लगाते हो कि एक्सपायरी तक स्पॉट प्राइस वहां तक जा सकती है, इसलिए फ्यूचर थोड़े ज़्यादा भी होते हैं और थोड़े कम भी होते हैं। अगर फ्यूचर प्राइस स्पॉट प्राइस से ज़्यादा होती है तो हम कहते हैं कि निफ्टी का फ्यूचर प्रीमियम पे चल रहा है, अगर कम होता है तो डिस्काउंट पे चल रहा है, ऐसा मार्केट में कहा जाता है। तो एक साथ आप तीन फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड कर सकते हो। आप जून महीने में ही अगस्त का कॉन्ट्रैक्ट भी बाय कर सकते हो और जैसे ही जून का कॉन्ट्रैक्ट खत्म होगा यहाँ पे सितंबर का कॉन्ट्रैक्ट ओपन हो जाएगा। तो हमेशा आपके लिए तीन कॉन्ट्रैक्ट ओपन रहते हैं ट्रेड करने के लिए। अब ट्रेड कैसे करना है, मान लीजिए मुझे जून का फ्यूचर यहाँ पे खरीदना है तो यहाँ पे आप लॉन्ग पोजीशन भी बना सकते हो अगर आप बुलिश हो, या फिर आप बेरिश हो तो शॉर्ट की पोजीशन भी बना सकते हो और एक्सपायरी तक होल्ड कर सकते हो। ऐसा नहीं कि सिर्फ इंट्राडे में ही शॉर्ट पोजीशन बना सकते हो, तो लॉन्ग टर्म के लिए भी एक्सपायरी तक होल्ड कर सकते हो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है चार्ट। टेक्निकल एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है, चार्ट एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास कोई स्ट्रेटजी नहीं है, आपके पास स्टडी आप नहीं प्रॉपर कर रहे हो, तो आप इसमें एंटर मत करो क्योंकि ये रिस्की गेम है। तो बाय करने के लिए सिंपली प्रोसीजर है, आप यहाँ पे सिंपली बाय के ऊपर क्लिक कर सकते हो। रेगुलर ऑर्डर में रहना है आपको, एम I S भी कर सकते हो, इंट्राडे में भी ले सकते हो, इंट्राडे में भी बेच सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि एक्सपायरी तक होल्ड करना है। अगर आप ओवरनाइट भी रखते हो और आज आपने बाय किया, यानी कि आज 20 जून को बाय किया है और आपको 21 जून को प्रॉफिट हो रहा है, तो आप 21 जून को एग्जिट भी कर सकते हो। आपको मैंडेटरी नहीं है कि एक्सपायरी तक रखना ही है। आपको प्रॉफिट हो गया, आप निकल जा सकते हो। उसी दिन प्रॉफिट हो गया, उसी दिन में निकल जा सकते हो, ओवरनाइट पोजीशन होते हुए भी कोई दिक्कत नहीं है, इंट्राडे या फिर ओवरनाइट। अब फ्यूचर जब आप ट्रेड करते हो तो आपको यहाँ पे मार्जिन देना होता है 20% अपफ्रंट मार्जिन। अब अगर कैलकुलेट करें, 50 का एक लॉट होता है तो 50 का लॉट को, 50 की क्वांटिटी को हम 18,740 को कैलकुलेट करते हैं तो जो ट्रेड वैल्यू होगी वो बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन उसके 20% का मार्जिन आपको देना आता है। यहाँ पे आप देख सकते हो कितना मार्जिन देना है, एक लाख छः हज़ार चार सौ बासठ रुपये। इतने पैसे अगर आपके अकाउंट में हैं तो आप फ्यूचर्स ट्रेडिंग कर सकते हो। इससे ज़्यादा ही होने चाहिए, कट टू कट मत रखना, क्योंकि अगर लॉसेस हो जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी। तो आपके पास अगर एक डेढ़ लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए है तो आप फ्यूचर्स में ट्रेडिंग कर सकते हो। मैंने फिर से कहा ये एक रिस्की ट्रेडिंग है, तो आसानी से आप इसे थोड़ा सोच समझ के करिएगा। तो ये बाइंग की प्रोसीजर होती है। फिलहाल मैं आपको फ्यूचर बाय करके नहीं दिखाऊंगा, लेकिन मैं आपको ऑप्शन ज़रूर बाय करके दिखाऊंगा।
तो ये स्वाइप टू बाय करोगे तो आपका निफ्टी का फ्यूचर जो है वो बाय हो जाएगा। इसकी एक्सपायरी आप देख सकते हो जून महीने के लास्ट थर्सडे को हो जाएगी और इस तरीके से आप फ्यूचर्स बाय कर सकते हो। लेकिन फ्यूचर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड नहीं कर सकते, सिर्फ एक्सपायरी तक होल्ड कर सकते हो। अब तीसरा तरीका होता है ऑप्शंस बाय करने का। अब एक लाख रुपए कौन डाले, इतने पैसे नॉर्मल रिटेलर के पास कभी-कभी नहीं होते हैं। जो बिगिनर्स होते हैं वो तो ऑप्शन से ही डायरेक्टली शुरू करते हैं, लेकिन ऑप्शन ट्रेडिंग जो है वो फ्यूचर से भी ज़्यादा रिस्की है, क्योंकि फ्यूचर में टाइम वैल्यू की कोई दिक्कत नहीं होती है, लेकिन ऑप्शन में टाइम वैल्यू की दिक्कत होती है। जैसे ही यहाँ पे मार्केट एक रेंज में रहता है, आपके ऑप्शन की प्राइस गलने लगती है। तो ये बहुत अलग पार्ट है, उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है, टाइम वैल्यू क्या होती है, O T M, A T M, I T M, सब के लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे ऑप्शंस दो तरीके होते हैं, एक कॉल ऑप्शन होता है, एक पुट ऑप्शन होता है। जब भी निफ्टी बुलिश है, यानी कि आपको लगता है कि निफ्टी बढ़ने वाला है, तो आप कॉल ऑप्शन बाय करते हो, और जब आपको लगता है कि निफ्टी गिरने वाला है तब आप पुट ऑप्शन बाय करते हो। दोनों भी बाइंग करनी है, गिरते टाइम पे पुट बाय करना है, बढ़ते टाइम पे कॉल बाय करना है। अब ये पहचानेंगे कैसे, यहाँ पे आप देख रहे हो स्ट्राइक प्राइस होती है, अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस के आपको कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन यहाँ पे बाय करने होते हैं। अब यहाँ पे जो प्राइस दिखाई दे रही है, यानी कि अठारह आठ सौ का पुट बाय करना है आपको, तो उसके लिए आपको सिर्फ एक सौ चौबीस रुपये देने होंगे। सिर्फ एक सौ चौबीस नहीं, इसको पचास से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो भी प्राइस होगी वो आपको देनी होगी। यानी कि एक लाख रुपए देने से आप यहाँ पे बच जाते हो। पोजीशन आप सेम ले रहे हो, जैसे कि हमने बाइंग की पोजीशन ली थी, तो यहाँ पे मुझे अगर बाय करना है तो निफ्टी अठारह छः सौ में मैं बाय करूंगा और जिसकी प्राइस है एक सौ तेईस रुपये, तो एक लाख छः हज़ार रुपये चार सौ बासठ रुपये देने से मैं बच जाऊंगा। लॉन्ग पोजीशन ही हो जाएगी मेरी, लेकिन मुझे सिर्फ देने हैं एक सौ तेईस रुपये इंटू मल्टीप्लाई पचास शेयर, जो भी प्राइस होगी वो आपको यहाँ पे पे करना है। तो यहाँ पे आपको एक प्रिविलेज मिल जाता है कि आप कम पैसे में निफ्टी को लॉन्ग या फिर शॉर्ट कर सकते हो। और इसकी भी कोई मैंडेटरी चीज़ नहीं है कि आप इंट्राडे में ही खरीदो, इसकी वीकली एक्सपायरी होती है। ऑप्शंस की जो एक्सपायरी होती है वो दो तरीके होती है, एक होती है वीकली, एक होती है मंथली। अब यहाँ पे जब भी हम वीडियो देख रहे हैं तो यहाँ पे आप देख रहे हैं एक सौ बाईस रुपये का जो ऑप्शन है वो एक सौ तीस रुपये का पहुंच गया है, एक सौ इकतीस हो गया है, यानी कि नौ रुपये से वो प्रॉफिट में आ गया है। अगर इसको हम पचास से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार सौ पचास रुपये का प्रॉफिट हमारा वीडियो बनाते बनाते ही बन जाता है, अगर मैं एक सौ बाईस रुपये को उसको बाय कर लेता तो ये प्रॉफिट आपका यहाँ पे बन जाता है। ऑप्शंस आप ढंग से बाय करोगे तो। अब मैंने कहा कि वीकली एक्सपायरी होती है, हर वीक के थर्सडे को एक्सपायरी होती है और हर मंथ के लास्ट थर्सडे को एक्सपायरी होती है। तो ये दो एक्सपायरीज होती है ऑप्शंस में।
और फ्यूचर में एक ही एक्सपायरी होती है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, आसानी से आप यहाँ पे देख सकते हो। पीई का मतलब होता है पुट यूरोपियन और सीई का मतलब होता है कॉल यूरोपियन, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो ऑप्शंस है वो यूरोपियन स्टैंडर्ड के हिसाब से ट्रेड होते हैं, यूएस के स्टैंडर्ड के हिसाब से नहीं होते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए और इस तरीके से आप Nifty 50 Zerodha में बाय कर सकते हैं। अब थोड़ा सा चार्ट एनालिसिस करते हैं और एक आपको ऑप्शन भी बाय करके दिखाते हैं कि क्या करना है। अब थोड़ा सा यहाँ पे निफ्टी का चार्ट ओपन करते हैं और निफ्टी किस तरीके से यहाँ पे ट्रेड हो सकता है वो भी देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपकी एक बेरिश मूवमेंट है, निफ्टी गिरा था, फिर एक मूवमेंट आई, ये सपोर्ट ब्रेक किया और सपोर्ट ब्रेक करके निफ्टी यहाँ से नीचे आ गया है। तो यहाँ पे हम पुट ऑप्शन बाय करने का ट्राई करेंगे, लेकिन टाइमिंग चेंज हो रहा है, थोड़ा सा एक कैंडल वेट करते हैं और उसके बाद थोड़ा सा देख के हम एक आपको बाय करके दिखाते हैं पुट ऑप्शन। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक बेरिश मूवमेंट बन रही है, ये सपोर्ट भी ब्रेक कर दिया है, ये सपोर्ट भी ब्रेक कर दिया है। तो यहाँ से हम पुट ऑप्शन लेने की थोड़ी सी चेष्टा करेंगे। तो फिर से जाएंगे हम हमारे वॉच लिस्ट के ऊपर। वॉच लिस्ट में आप देख रहे हैं जो एक सौ बाईस रुपये का पुट ऑप्शन था वो अब एक सौ चवालीस रुपये पे चला गया है, यानी कि बाईस रुपये टोटली बढ़ गए हैं। तो ये जो ऑप्शन है हम थोड़ा सा बाय करने का देखेंगे। तो इसके ऊपर क्लिक करना है आपको, यहाँ पे बाय के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप बाय के ऊपर क्लिक करोगे तो आप ओवरनाइट भी रख सकते हो और इंट्राडे भी रख सकते हो, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आने वाली है। दोनों तरीके से आप यहाँ पे बाइंग जो है वो कर सकते हो। सिंपली आप मार्केट ऑर्डर, लिमिट ऑर्डर, जो भी आपकी पोजीशन है किस तरीके से भी बनानी है, आपको निगोशिएट करनी है प्राइस तो निगोशिएट भी कर सकते हो, या फिर आप डायरेक्टली भी यहाँ पे बाय कर सकते हो मार्केट प्राइस के ऊपर। अब जो प्राइस चल रही है आप यहाँ पे देख रहे हो, प्राइस चल रही है एक सौ सैंतीस रुपये। थोड़ा सा चार्ट फिर से देखते हैं क्योंकि ये थोड़ा रिस्की मामला होता है, तो ऊपर नीचे आपको थोड़ा नुकसान ना हो इसकी वजह से थोड़ा ज़्यादा देखना पड़ता है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये जो कैंडल है वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ शिफ्ट होने की कोशिश कर रही है। तो बाय करते टाइम पे चार्ट एनालिसिस प्रॉपर होना चाहिए, अगर नहीं होता है तो आपको नुकसान हो सकता है। तो हम बाय करेंगे पुट ऑप्शन एक सौ चालीस रुपये जिसकी प्राइस चल रही है एक सौ इकतालीस के आसपास, तो हम मार्केट के ऊपर ही बाय करेंगे और इंट्राडे में ही बाय करेंगे। तो स्वाइप टू सेल। अब यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे पैसे कितने देने हैं, सिर्फ सात हज़ार रुपये। जैसे कि ऑप्शन में हमने देखा था कि मुझे एक लाख रुपए देने पड़ रहे थे, लेकिन इस पर्टिकुलर पुट ऑप्शन में मुझे सिर्फ सात हज़ार रुपये ही देने हैं। मतलब यहाँ पे मैं सात हज़ार में निफ्टी को शॉर्ट पोजीशन में ले रहा हूँ, शॉर्ट कर रहा हूँ निफ्टी को। तो ये आपको सारी चीज़ें पता होनी चाहिए किस तरीके से निफ्टी को शॉर्ट किया जाता है, किस तरीके से निफ्टी को बाय किया जाता है। तो तीन तरीके हैं जिसमें से ये आखिरी तरीका है जिसको आप देख सकते हो, लेकिन एनालिसिस प्रॉपर करने के बाद। अब यहाँ पे हम स्वाइप टू बाय करते हैं।
और आप देख सकते हैं ऑर्डर हमारी कंप्लीट हो गई है। ऑर्डर्स में जाएंगे तो देख सकते हैं एक सौ सैंतीस पॉइंट पचहत्तर पे हमने पुट ऑप्शन बाय किया है। पोर्टफोलियो में हम देखेंगे तो हमारी पोजीशन यहाँ पे दिखाई दे रही है, नब्बे रुपये प्लस में चल रहे हैं, एक सौ पच्चीस रुपये प्लस में चल रहे हैं। एग्जिट करने के लिए सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है, एग्जिट के ऊपर क्लिक करना है, सारी चीज़ें यहाँ पे लिख के आती है और सिंपली इस तरीके से आप एग्जिट कर सकते हैं। ऑर्डर हमने कंप्लीट कर दी, साठ रुपये का प्रॉफिट भी यहाँ पे बुक कर दिया। एजुकेशन पर्पस था, इसकी वजह से तुरंत मैंने आपको बाय करके सेल करके दिखाया, वरना मैं इसे होल्ड भी कर सकता था तीन बज के तीस मिनट तक, लेकिन आपको मुझे प्रोसेस बतानी थी, इसकी वजह से मैंने तुरंत ये सारी चीज़ें की है। तो इस तरीके से आप ईटीएफ में Nifty 50 buy कर सकते हो, फ्यूचर्स में बाय कर सकते हो या फिर ऑप्शंस में भी बाय कर सकते हो। बाय करना है तो इस तरीके से, शॉर्ट करना है तो भी आप कर सकते हो। तो ये प्रोसेस होती है निफ्टी को बाय करने की। I hope आपको पूरा video अच्छे से समझ में आ गया होगा। video पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और जो भी आपके कमेंट्स है वो आप नीचे पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में, जो भी डाउट्स है वो पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।